तो चलिए दोस्तो current affairs को शुरू करते हैं और current affairs में basically हम लोग ये study करेंगे कि कोई भी current affairs रहता है तो उससे UPSC या state PCS में हमारे लिए कौन से सवाल बन सकते हैं क्योंकि current affairs हम अमोमन पढ़ते रहते हैं बद ये हम analyze नहीं कर पाते हैं कि इससे exam में question क्या बनेंगे तो हमारे इस series का यही मोटो है कि हम किसी भी current affairs से बन सकने वाले सवालों को समझे और उन्हें analyze करें याद रख सके ताकि जब exam में वो सवाल आये तो हम ये जान सके कि अच्छे ये किस current affairs आता और ये बात हमेशा याद रहे कि current affairs को समझनी के लिए आपको GS की पूरी knowledge होनी जरूरी है जब तक आपको GS की बारे में knowledge नहीं है आप ये समझी नहीं पाएंगे कि किस current affairs से क्या सवाल बन पाएंगे तो आज का जैसे हमारा current affairs है वो कौन सा है कि मोधी जी ने लक्षदीप में विजिट किया और वहां पर उनके विजिट से जो news निकल के आई है मौल्दिव का क्या रिस्ता है भारत और मौल्दिव में क्या tensions बने हुए है उससे हमारे लिए क्या question बन सकते है हम इसके बारे मे चर्चा करेंगे तो थोड़ा सा अगर मैं glimpse दे दू इस current affairs के बारे में कि जैसे ये मौल्दिव के जो प्रेसिडेंट है मौल्दिव के प्रेसिडेंट है मिजू अब इन्होंने अपने election campaign के लिए वहां पर मौल्दिव में election चालो होने वाले हैं तो election campaign के लिए भारत के खिल बहुत सारे ऐसे statement दिये हैं प्रधान मंतरी मोधी के खिलाप statement दिये हैं सडकों पर जब उनकी party के द्वारा rallies निकाली गई तो लोगों ने मोधी के मास्क पहन करके अनापसरा नारे लगाये हैं तो जिसकी वज़े से अगर हम देखें तो पिछले कई महिनों से हमारे जो इं टैकल करने के लिए अगर हम देखें तो मौल्डियू में बहुत सारे जो इंडियन्स हैं वह अपनी छुट्या मनाने के लिए जाते हैं और मौल्डियू के पास ऐसा कुछ है नहीं कि हमारी तरह खेती कर सकता है आमारी तरह वह आईटी के लिए कहीं दूसरे देशों में ज आरतियों के लिए मौल्डियू नजदीक परता था अभी मैं पर दिखाऊंगा जिसकी वज़े से लोग हनीमून मनाने के लिए या फैमली के साथ आराम से वहां घूमने के लिए जाय करते थे और यह बात बहुत जरूरी है जानना हमारे लिए भी कि मौल्डियू ने अपन फिवरेट डेस्टिनेशन बना और यही मौल्डियू की एकनोमी का सोड़ था पर मुझे लगता है कहीं कहीं मौल्डियू ने इस बात को अंडेस्टिमेट किया कि अगर हम भारत के साथ अपने रिष्टे खराब करते हैं तो अल्टिमेटली उन्हें ही नुकसान होगा और हमें दुख है कि हमारे देश के प्रधान मंत्री हो या कोई भी नेता हो कैसे भी हो भारतियों के लिए हो सकते हैं भारतिय उन्हें गाली दे कुछ भी करे चलेगा लेकिन अगर कोई दूसरे देश का प्रेसिडेंट या दूसरे देश के लोग हमारे देश के नेता या हमार को समझाना बहुत ज़रूरी है बस इसी के लिए मोधी जी बढ़िया गया है वहाँ पर विजिट के अपने लक्षदीप में और वहाँ पर भी टूरिजम सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए अपील किया और वहाँ पर कई सारे प्रोजेक्ट के लिए मोधी जी ने उन्होंने अलग-अलग अक्टिविटी की जैसे पानी में अंदर जा करके उन्होंने मरीन्स वगर को देखा उसके बाद बीचेस पर टाइम स्पेंड किया और उनकी सारी की सारी अगर हम बात करते हैं फोटोस को उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पर डाला और ट्विटर उनके एक बड़ी following होने के वज़े से जो लक्षदीव था वो पूरी दुनिया के नजर में आया हुआ है तो अब इससे समझेंगे कि हमारे मौल्दिव जो हो गया और हमारे देश इंडिया या लक्षदीव से related क्या सवाल बन सकते हैं तो सबसे पहले मैं कुछ दिखा देन सकता है कि यह आयलेंड का नाम दे दे जैसे कि आगाती आयलेंड हो गया ठीक है उसके बाद मीनी को आयलेंड के बारे में सब लोग जानते हैं और कवरती आयलेंड के बारे में सब लोग जानते हैं लेकिन कालपेनी आयलेंड हो गया तो कालपेनी हो गया या आगाती हो गया इन सब islands के बारे में हमें पता नहीं था तो ये सारे islands के बारे में सवाल बन सकता है तो इनसे हम समझे कि क्या सवाल बनेगा और उसे हम कैसे टैकल करेंगे तो सबसे पहले हम थोड़ा सा लक्षदीप के बारे में अगर हम समझना चाहें कि क्या है लक्षदीप तो हमारे लिए भाईया ये यूनियन टरिटरी है लक्षदीप, छ peuple ayland से मिलकर बना हुआ है, यहाँ पर छोटे मोटे कितने छटデश आयलन्ड है, अब देखो कोई भी country हो, कोई भी island हो, यह कोई भी union territory हो, जब बहुत सारे island से मिलकर बनता है, तो उसे हम आर्ची पे लोगों कहते हैं एक जोग्रफिकल टर्म है अगर आप जोग्रफी नहीं पढ़े हैं तो यूट्यूब पर व्यूडियो अवोलेबल है इंडियन मैप, वर्ल्ड मैप सब कुछ वहाँ पर आप देख सकते हैं तो 36 आइलेंट से मिलकर के बना हुआ है 32 स्क्वाइर किलो मीटर का एरिया है ठीक है? उसके बाद अटॉल्स क्या होते हैं? तो कोरल्स होते हैं जैसे कि मैंने जब यहाँ पर आपको इमेज दिखाया है यहाँ पर यह अंदर जो क्या है? अंदर यह कोरल्स हैं कोरल्स कोई हम लोग अटॉल्स कते हैं कोरल्स से बने हुए आइलेंट को अटॉल्स कते हैं तो कुछ-कुछ आइलेंट से जो कोरल्स से बने हुए इसलिए उसे हम कते हैं 12 अटॉल्स हैं वहाँ पर ठीक है? coral reef का भी नाम सुनाओगा आपने reefs होते हैं जैसे दुनिया में सबसे बड़ा reef कहा है तो Australia में पाए जाता है Great Barrier Reef कहा जाता है अब लक्षदीप पर वापाश आते हैं तो लक्षदीप की capital की बात करें तो कवरती है कवरती island लक्षदीप की capital है मैं दिखाओंगा मैपर भी क्यों कहाँ पर है ठीक है उसके बाद अगर 36 islands है तो इसमें सबसे बड़ा कौन सा होगा तो यहां मैं लिख देता हूँ सबसे बड़ा जो island है वो है एंडरॉट मैं यहां लिख देता हूँ कि सबसे बड़ा जो island है एंडरॉट यह क्या है तो यह largest island है largest island है कहा का हमारे लक्षदीप का उसके बाद दूसरा बड़ा island कौन सा है तो दूसरा बड़ा island है मिनी कौय मैं यहां लिख देता हूँ मिनी कौय यह है second largest second largest उसके बाद मोदी जी ने 1150 करोड का investment की बाद कही है कहां पर अगाती आईलेंड पर तो तीसरा चीज अगाती आईलेंड अगाती आईलेंड अगाती आईलेंड पर 1150 करोड का investment ठीके 1150 करोड का investment कहां होगा अगाती आईलेंड पर होगा अगाती आईलेंड पर होगा टोटल कितने आईलेंड से मिलकर बना है तो 36 आईलेंड से मिलकर बना हुआ है अचा इन सारे आईलेंड का अगर हम shape की बात करते है कि shape कैसा है मैं यहां लिखता हूँ शेप तो इन सबका जो शेप है वो घोडे की नाल की तरह है मतलब कुछ ऐसा है इसे हम करते होर्स सू घोडे की नाल की तरह इनका शेप है अच्छा लक्षदीब का कैपिटल क्या है तो कवरत्ती कवरत्ती तो यहां पर एक और एड हो जाएगा आइलेंड में हमारा कवरत्ती आइलेंड पहले तीन याद रखना एन्रोट, मिनिकोई, आगाती देखो मिनिकोई और कवरत्ती नहीं भूलेगा कोई क्यों कि कवरत्ती वहां का कैपिटल है और Miniquiden के जब्से सदर्न में है वह सब से सदर्न पार्ट है हमारे लक्षदीप का Miniqui मिन्य ग्यू को लेकिन अन्रोट और आगाति यह याद नहीं था तो अन्रोट याद रहना है अन्रोट सबसे बड़ा है और आगाति पर 1150 करोड का इंवेस्मेंट है इसी साथ एक और आइलेंड कालपेनी आइलेंड ठीक है कालपेनी आइलेंड पर वहां पर वाटर में जितने भी स्पोर्ट्स अक्टिविटी होती है वो उपलब्द कराई गई है लक्षदीप गौर्मेंट के द्वारा तो मैं यहां एड कर देता हूं हमारे पांच अगाती अगाती पर क्या है ग्यारह सो पचास करोड का इन्वेस्मेंट दूसरा ए से हो जाएगा एंड रॉट एंड रॉट क्या है तो लार्जेस्ट आइलेंड है ठीक है लार्जेस्ट है तीसरा हम बात करेंगे तो हमारा है मिनी कोई क्या है तो यह सेकेंड लार्जेस्ट है उसके बाद चौथा अगर हम बात करेंगे तो काल पेनी आइलेंड काल पेनी आइलेंड काल पेनी आइलेंड पे क्या है तो वाटर स्पॉट्स एक्टिवीटी वहाँ हमें देखने को मिल जाती है और पाचवा हमारा जो आईलेंड है जो हमें याद रखना हो रखना है कावारती कया है तो हे कैपिटेल के साथ साथ कावारती पर ही हमें मरीन म्यूजियम देखने को मिलेगा कि मरीन लिए मूजियम मरीन मूजियम को मिलेगाدمृ उश की जो मिनी नहीं रहते हैं यह पक्चियों के लिए फेमस है बड्स हैबितेट किसके लिए फेमस है पक्छियों के लिए फेमस है इतना चीज क्लियर हुआ ओके थीक है चलो अब मैं अगर दिखाऊं यहां बाद में आते हैं पहले हमने सारा का सारा यह निऊज दे ठीक है आगाती आइलेंड के बारे मैंने बता दिया और मिनी कोई के बारे में बता दिया एक इसमें जो मेंशन नहीं था कि सबसे बड़ा आइलेंड कौन सा है तो वो था एंडॉट उसके बारे मैंने बता दिया अब मैं इसे आपको मैप पर चलके दिखा देता हूं कि मैप ये कहां कहां पर है और कुछ चीज़ी और है जो मॉल्दिव और लक्षदिव को अलग करती है उसे हम चैनल्स कहते हैं वो चैनल्स कौन कौन से हैं वो हमारे लिए important हो जाएंगे ठीक है तो Google Map मैं open कर लेता हूं और यहां यह रहा हमारा प्यारा भारत थोड़ा सा यह लोड हो जाए देखे यह हमारा प्यारा भारत है उसके बाद यहां हम आ जाएंगे केरला और केरला के सामने यहां देखेंगे तो हमें वेस्ट में यह क्या दिखाए देते होगा लक्षदिव लक्षदीप देखेंगे यहां चोटे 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 बहुत सारे आईलेंड है सारा अब देखो यह हमारा आगाती आईलेंड यह हमारा कावरेती आईलेंड जो कैपिटल है यह आगाती है जहां पर डेवलप्मेंट के लिए ग्यार सो पचास करोड का खर्चा किया गय अब इसका नीचे अगर हम देखेंगे तो यह सारा का सारा क्या है मॉल्डिय। मैं अगर के उसे माल कर दूँ यहां से यह मॉल्डिय। मीन्यूक अगर आगे यहां आगे हमारी म。 मैं और फिर मैं दिखाताू nuggets देखो यह हुआ है ठीक है यहां देखो इधर का एरिया यह हम मौल्डिव और यह हमारा मिनिक्वा है तो इसकी बीच का जो वोटर बोड़ी है इसे हम कहते हैं आठ डिग्री चैनल तो कहेगा कि एट डिग्री चैनल पासेश थ्रो मिनिक्वाई एंड मौल्डिव यह सेपरेटेड मिनिक्वाई एंड मौल्डिव उसके बाद उसके बाद अगर हम देखेंगे तो यह हमारा है मिनिक्वाई यह हमारा है मिनिक्वाई और यह हमारा कवरती तो कवरती और मिनिक्वाई को कौन सा वोटर बोड़ी सेपरेट करती है तो नव डिग्री चैनल 9 degree channel ठीक है? 9 degree channel तो यह याद रखना mini kuai और moldi को अलग करेगी 8 degree channel और mini kuai और coverati को अलग करेगी 9 degree channel तो यहाँ से यह सारे के सारे हमारे important point हो गए जितने भी question बन सकते थे अब कुछ दो छोटे सवाल और जैसे moldiw से हैं अगर हम moldiw की बात करें तो moldiw की capital कौन है तो moldiw की capital है ठीक है? और यहाँ कि अगर हम currency की बात करें currency तो जैसे हमारे यहाँ चलता है Indian rupia ऐसे यहाँ पर चलता है Maldivian rupia ठीक है? Maldivian rupia क्या चलता है? Maldivian rupia Maldivian rupia चलो मैं इसको दिखा देता हूँ यहाँ पर Maldivian rupia यहाँ देखो यह इस तरीके से दिखता है तो इतना clear हो गया है अब यह आज का हमारा current affair यहाँ पर समापत होता है उसके बाद जो next current affair हैगा हम उस पर चर्चा करेंगे और उससे related सवाल ले लेंगे तो आज के लिए इतना ही रखते है बाकी की story next lecture में